काराकाट की लड़ाई इतनी भयंकर हो चुकी है कि देश के पीएम नरेंद्र मोदी को खुद ही काराकाट में आना पड़ा और उपेंद्र कुशवाहा के लिए वोट मांगना पड़ा। अगर आप इस बात पे खुश हैं कि Pawan Singh ने यहां पे गजब का माहौल बना दिया है, तो उससे पहले यह सुन लीजिए कि पाटलिपुत्रा में भी नरेंद्र मोदी आए और रामकृपाल यादव के लिए इन्होंने वोट मांगा। काराकाट के बाद सीधे नरेंद्र मोदी बक्सर जाएंगे और वहां पर भी मिथिलेश तिवारी के लिए वोट मांगेंगे। इससे पहले महाराजगंज में भी आ चुके हैं और बिहार के कई जिलों में नरेंद्र मोदी लगातार दौरा कर रहे हैं, लगातार अपने जो इनके कैंडिडेट हैं उनके लिए वोट मांग रहे हैं। इसका मतलब काराकाट की कहानी कुछ अलग नहीं है, पर काराकाट की क्या कहानी है और लड़ाई क्या है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या कुछ कहा, हम आपको यही बताएंगे। मतलब मैं मोदी जी का भाषण खुद ही सुन रहा था और इस बात का इंतजार कर रहा था कि मोदी जी कब Pawan Singh को टारगेट करेंगे और कब कहेंगे कि आपको जो करना है करिए, पर मुजरा करने वाले को वोट मत करिए। और यकीन मानिए मोदी जी ने यह कहा भी। सर एक बार फिर से सुनिए, मोदी जी ने यह कहा भी, पर बातों को इस तरह से घुमा के कहा कि आप भी सुनेंगे तो कहेंगे वाह मोदी जी वाह। मतलब मोदी जी ने Pawan Singh का तो नाम नहीं लिया, ना ही जिक्र किया और ना ही ऐसा लगा कि मोदी को पता है कि Pawan Singh नाम का कोई व्यक्ति यहां चुनाव भी लड़ रहा है, क्योंकि वो पूरे चुनावी सभा के दरमियान जब तक लोगों को संबोधित करते रहे निर्दलीय पर भी उन्होंने चर्चा नहीं की। इससे पहले जब असम के मुख्यमंत्री आए थे तब बक्सर में निर्दलीय चुनाव लड़ रहे आनंद मिश्रा को जम के उन्होंने टारगेट किया था। तब ऐसा लगा था कि बक्सर का जो चुनाव है वो पूरी तरह से आनंद मिश्रा की वजह से प्रभावित, लेकिन नरेंद्र मोदी का भाषण सुन के ऐसा कहीं से भी नहीं लगा कि Pawan Singh की वजह से भाजपा यहां प्रभावित हो रही है। पूरे चुनाव के दरमियान वो राजद पे, कांग्रेस पे हमलावर रहे, पर मुजरा को लेके एक बात उन्होंने ये जरूर कही जिसको लेके अब बवाल मचा है। मोदी जी ने कहा कि अगर इंडी गठबंधन वालों को अपने वोटरों को खुश करने के लिए गुलामी करनी है तो करें, वो अगर मुजरा करना चाहें तो वो भी करें।
इंडिया अलायंस को अपने वोट बैंक की गुलामी करनी है तो करें, उनको वहां जाके मुजरा करना है तो भी करें।
मतलब मोदी जी ने इस तरह के शब्दों का यूज किया, पर Pawan Singh के लिए नहीं, बल्कि उन्होंने कांग्रेस और राजद के लिए, अपने विपक्षी प्रतिद्वंदियों के लिए। हाँ, नरेंद्र मोदी ने लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव पर बड़ा हमला बोला। मतलब इन्होंने कहा कि बिहार में नौकरी के बदले जमीन लेने वालों का काउंटडाउन शुरू हो गया है और जैसे ही हेलीकॉप्टर का दौरा खत्म होगा वैसे ही जेल के रास्ते खुल जाएंगे। इस दरमियान इन्होंने यह भी कहा कि इनकी योजना है पांच साल में पांच पीएम देने की। ये पांच पीएम के दावेदार कौन-कौन है? तो एक है गांधी परिवार का बेटा, दूसरा है सपा परिवार का बेटा, एनसीपी वाले परिवार की बेटी, आप पार्टी के आका की पत्नी, नकली शिवसेना परिवार का बेटा। ये सारे परिवारवाद मिलकर पीएम की कुर्सी पर म्यूजिकल चेयर खेलना चाहते हैं।
तो जो लोग इस बात का इंतजार कर रहे थे कि मोदी जी Pawan Singh पर कुछ बोलेंगे, नहीं, Pawan Singh का इन्होंने दूर दूर तक कहीं जिक्र भी नहीं किया। आखिरी में इन्होंने इतना जरूर बोला कि ये जो आपका वोट है वो वोट अगर उपेंद्र कुशवाहा को जाता है तो हमें जाता है और आपको पीएम चुनना है, एमपी नहीं चुनना। वैसे इस बात में कोई शक या दो राय नहीं है कि पूर्णिया के बाद सबसे ज्यादा कहीं दिलचस्प लड़ाई है तो वो काराकाट लोकसभा क्षेत्र ही है। काराकाट लोकसभा क्षेत्र जहां उपेंद्र लोकदल पार्टी से उपेंद्र कुशवाहा, इनके खिलाफ सीपीआई माले के Rajaram Singh और निर्दलीय प्रत्याशी Pawan Singh चुनाव लड़ रहे हैं। सोशल मीडिया पे Pawan Singh का क्रेज इतना है कि Pawan Singh को कितना वोट मिलने जा रहा है इस बात का अंदाजा भी किसी को नहीं लग रहा। लेकिन फिर भी अगर Pawan Singh के फैंस को लगता है कि Pawan Singh यहां एक तरफा चुनाव जीत जाएंगे तो आप इस गलतफहमी में हैं, क्योंकि पहली बात यह कि भारत में कोई भी सेलिब्रिटी निर्दलीय चुनाव लड़ते हुए अब तक चुनाव जीतने में नाकामयाब ही रहा है, वो भी स्पेशली लोकसभा का चुनाव। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात, पिछली बार बेगूसराय से चुनाव लड़े थे कन्हैया कुमार। कन्हैया कुमार उस समय इतने ज्यादा लोकप्रिय थे, लोग उनको इतना जान रहे थे और सोशल मीडिया पे उनके भाषण इतने वायरल हो रहे थे कि जब भाजपा ने गिरिराज सिंह को वहां से टिकट दिया तो गिरिराज सिंह वहां से भागने लगे। मतलब गिरिराज सिंह चाहते ही थे कि कन्हैया कुमार के खिलाफ हमें लड़ना पड़े। पांच साल पहले कन्हैया कुमार का क्या क्रेज था, आप इस बात का अंदाजा भी नहीं लगा सकते। रवीश कुमार और बड़े-बड़े पत्रकार आके स्पेशली कन्हैया कुमार का घंटों घंटों का इंटरव्यू किया करते थे। विदेशी मीडिया जो है वो बेगूसराय में आके बैठा करती थी। एक अलग तरह का माहौल बन गया था। बेगूसराय लोकसभा का चुनाव एक अलग लेवल पे कवर किया जा रहा था। सोशल मीडिया पे कन्हैया कुमार के समर्थन में लोग बोल रहे थे। कन्हैया कुमार के लिए हजारों लाखों की भीड़ लग रही थी, ठीक वैसे ही जैसे आज Pawan Singh के लिए लग रही है। लेकिन जब रिजल्ट आया तो पता चला कि कन्हैया कुमार एक तरफा चुनाव हार चुके हैं। भाजपा से गिरिराज सिंह कई लाख मतों से ये चुनाव जीत चुके हैं। तो अगर सोशल मीडिया का हवा देख के लगता है कि Pawan Singh एक तरफा चुनाव निकालने जा रहे हैं, या ग्राउंड पे कुछ लोगों के चिल्लाने से आपको यह लगता है कि यहां पे Pawan Singh का बहुत बड़ा क्रेज है, तो आप सबसे बड़ी गलतफहमी में हैं। हम ये नहीं कह रहे Pawan Singh का क्रेज नहीं है, क्रेज है सोशल मीडिया पे, पर जाते जाते सवाल पूछना चाहते हैं, ये जो आपको सोशल मीडिया पे हवा दिख रहा है, क्या इससे पहले आपने किसी और के लिए यह हवा नहीं देखा है? और उसे चुनाव हारते हुए क्या आपने नहीं देखा है? और क्या ग्राउंड पे लोगों को चिल्लाते नहीं देखा है कि हम फलाने व्यक्ति को ही वोट कर रहे हैं और रिजल्ट कुछ और आते आपने नहीं देखा है? देखा है ना। तो काराकाट लोकसभा क्षेत्र ना तो इससे भिन्न है और ना ही Pawan Singh उन सबसे विभिन्न। तो आपको इंतजार करना पड़ेगा कि कहीं भाजपा की इस लड़ाई में उपेंद्र कुशवाहा वर्सेज Pawan Singh के अंदर पूरी तरह से वोट 50-50% बट न जाए और Rajaram Singh यहां से चुनाव न जीत जाए।